Hello and what is up guys, कैसे हो आप सभी लोग? गाइस मैं हूं वन शॉट, आप देख रहे हो oneshot gaming. तो गाइस जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लो चैनल को, क्योंकि आज की जो वीडियो होने वाली है ना वो पूरे चैनल की या पूरे free fire की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि इसमें मैं तीन प्रॉब्लम्स के बारे में समझाने वाला हूं जो कि सबसे ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम्स हैं free fire के अंदर। तो गाइस पहली प्रॉब्लम ये है कि जिस वक्त आप शूट कर रहे होते हैं, अपनी गोलियां निकल रही होती है, उस वक्त अपना गन स्विच का काम नहीं करता कभी कभी। तो गाइस वो भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। और गाइस दूसरा जिस पे मैं पूरा डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, जिस वक्त आप वेपन स्विच का बटन और जंप वाला बटन एक साथ दबाते हैं, उसके बाद राइट साइड में राइट स्क्रीन पे राइट साइड में स्वाइप करते हैं, उस वक्त अपना स्क्रीन काम नहीं करता। तो गाइज उसका भी मैं सॉल्यूशन डालने वाला हूँ। और गाइज तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है काफ़ी लोगों के लिए कि ग्लू बॉल मारते हैं, तो गाइज जब बैठ के ग्लू बॉल मारते हैं तो कभी-कभी पूरा ग्लू बॉल भी हाथ में आ जाती है, लेकिन ग्लू वॉल प्लेस नहीं होती। तो गाइज उसका भी सॉल्यूशन बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो गाइज बिना किसी टाइम वेस्ट के चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं quick weapon switch while firing के प्रॉब्लम की। तो गाइस इसमें क्या होता है कि जिस वक्त आप राइट साइड से फायर कर रहे होते हैं और लेफ्ट साइड में अगर इंडेक्स फिंगर से थ्री फिंगर से आप गन स्विच करते हैं और भागते हैं, तो गाइस गन स्विच का वर्क ही नहीं करता, मतलब कितना भी दबा लेते हैं और वर्क ही नहीं करता। तो गाइस इसकी जड़ जड़ फसाद जो है, मतलब जो मेन प्रॉब्लम है वो है लेफ्ट फायर बटन। तो गाइस आपको लग रहा हो कि लेफ्ट फायर बटन तो हमने यूज़ ही नहीं किया और आप तो राइट फायर बटन से यूज़ कर रहे थे और आप लेफ्ट साइड में सिर्फ गन स्विच कर रहे थे। लेकिन असल में क्या होता है गाइस, जो ये लेफ्ट फायर बटन है ना, इसकी जो रेंज है वो रेंज वहीं तक नहीं होती जहाँ इसका बटन होता है। असल में इसकी रेंज बटन से भी दूर तक होती है। गाइस मैं आपको देख दिखा देता हूँ किसके मैं पहले ऊपर टच कर रहा हूँ, उसके थोड़ा साइड में टच कर रहा हूँ ना, तो भी वो फायर हो रहा है। तो गाइस ये क्या होता है, इससे प्रॉब्लम क्या होती है कि अगर आपका गन स्विच का जो बटन है ना वो अगर लेफ्ट फायर बटन के थोड़ा अगल बगल है ना, तो जितनी इसकी रेंज होगी ना, मतलब लेफ्ट फायर बटन की जितनी रेंज होगी इसके फायर बटन के बाहर साइड में एक एक और सर्कल होता है जो अपने को दिखता नहीं, लेकिन उसमें भी ये वर्क करता है। तो उस सर्कल के अंदर अगर अपना वेपन स्विच वाला बटन है ना, तो अपना वेपन स्विच कभी भी काम नहीं करेगा, तो वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देगा। तो गाइस करना क्या होता है कि आपको जो लेफ्ट फायर बटन है इसको जितना ज़्यादा दूर हो सके वेपन स्विच से उतना ज़्यादा दूर कर लो, और ट्राई करो कि वेपन ये वेपन स्विच है ना लेफ्ट वाला, इसको ऐसी जगह रखो जहाँ इसकी जो बाउंड्री है ना उससे भी एक्स्ट्रा जो एरिया है जहाँ पे ये वर्क करता है, जो लेफ्ट फायर बटन है उसके बाउंड्री से दूर रखें जितने भी बटन है, तो आपका ये कभी भी मतलब प्रॉब्लम नहीं करने वाला।
तो गाइज़ आप वीडियो में देख ही सकते हो कि जो ये लेफ्ट साइड में जो ये रेड सर्कल बनाया ना मैंने, ये है लेफ्ट फायर बटन की जो बाउंड्री होती है जिसमें ये वर्क करता है। और अगर इसमें आपका वेपन स्विच है तो आपका वेपन स्विच कभी भी वर्क नहीं करने वाला। तो गाइज़ आप देख ही सकते हो कि मैं राइट साइड में फायर बटन का पहले यूज़ कर रहा हूँ, उसके बाद लेफ्ट साइड से वेपन स्विच कर रहा हूँ। और गाइज़ कितनी बार भी मैं दबा रहा हूँ तो भी ये वर्क नहीं कर रहा है। इसीलिए वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि जो बाउंड्री है इसके अंदर आपका फायर बटन वर्क कर रहा है। तो गाइज़ आप देखना कि मैंने फायर बटन का जो डिस्टेंस है वो मैंने वेपन स्विच से कितना ज़्यादा दूर कर दिया है। और गाइस आप देखो कि बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है मुझे। तो गाइस अब बात करते हैं problem नंबर टू की, जो कि है touch problem while jump. तो गाइस इस पे मैं ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें मेरे को कुछ भी समझ नहीं आया था। मैं सीधा गरेना से कांटेक्ट कर रहा था कि भाई ये कोई प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम को सोल्व कीजिए। तो गाइस प्रॉब्लम है क्या वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस देख ही सकते हो, अगर मैं दो बटन एक साथ लेफ्ट साइड में प्रेस कर रहा हूँ और राइट साइड में मतलब स्क्रीन के जो बीच है उससे राइट साइड में स्वाइप कर रहा हूँ या टच भी कर रहा हूँ ना, तो अपना जो टच है वो काम ही नहीं कर रहा है, अपना जो करेक्टर है वहीं पर रुकी जा रहा है, अपना कैमरा एंगल घूम ही नहीं रहा है। तो गाइज़ ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है जो कि काफ़ी ज़्यादा लोगों को फेस करनी पड़ती है, जो कि स्पेशली क्लो कंट्रोल में खेलते हैं या थ्री फिंगर में खेलते हैं, फोर फिंगर में खेलते हैं। तो गाइज़ बहुत ही ज़्यादा ओपी वाला मैंने इसमें सॉल्यूशन निकाला है। तो गाइज़ असल में होता क्या है, क्या प्रॉब्लम होती है, क्यों ये प्रॉब्लम मतलब अपने को फेस करनी पड़ती है, तो मैं आपको पूरा डिटेल में एकदम समझा देता हूँ। तो गाइज़ होता क्या है कि जब आप तीन बटन एक साथ दबाते हैं ना स्क्रीन पे, दो बटन लेफ्ट साइड में एक साथ और राइट साइड में तीसरा बटन, तो जब तीनों बटन एक साथ दबते हैं ना एग्जैक्ट मोमेंट पे, तब अपना जो राइट साइड में स्क्रीन है वो एकदम कैमरा एंगल स्ट्रक्ट हो जाता है। लेकिन जब आप लेफ्ट साइड में स्वाइप करते हैं तो हमारा ये क्यों नहीं होता? तो गाइज़ मैं बता दूं कि उस वक्त हमारा तीन बटन एक साथ नहीं दब रहा होता है। उस वक्त जो अपना राइट साइड में जो स्क्रीन है ना उस पर आप पहले ही बटन मतलब जो प्रेस करके रखे होते हैं, उसके बाद हम लेफ्ट साइड में दो बटन एक साथ दबाते हैं। तो जब तीसरा बटन हम दबाते ही नहीं, आपने ध्यान दिया होगा कि आपने पहले ही राइट साइड में बटन को प्रेस किया हुआ है, उसके बाद आप यूज़ कर रहे हो लेफ्ट साइड में दो फायर बटन को, मतलब जो जो भी है दो बटन, वेपन स्विच वाला और जंप वाला। तो गाइस देखो राइट साइड में पहले ही मैं टच करके रखता हूँ, उसके बाद मैं कभी भी टच करूँगा ना तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। लेकिन अब राइट साइड में इसको कैसे करना है, तो आपको क्या करना है, पहले अपने को स्क्रीन पे बीच में से मतलब पकड़ के रखना उसको टच को, उसके बाद जब आप वेपन स्विच और ये जंप का एक्शन दब, दबाएंगे ना तो आपकी कभी भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो गाइस देखो कि मैं पहले स्क्रीन को दबा के रखता हूँ राइट साइड से, ताकि मेरा जो तीसरा तीसरी जो टच होएगी ना वो मतलब सीक्वेंस बिगड़े ना। तो गाइस ये प्रॉब्लम तभी आती है जब आप दो दो बटन लेफ्ट साइड में पहले और उसके बाद में राइट साइड में एक बटन दबाते हैं। तो आप क्या करते हैं इसको सॉल्व करने के लिए, आप पहले ही राइट साइड में बटन को दबा के रखते हैं, ताकि जब आप लेफ्ट साइड में दो बटन दबाएं उसके बाद तीसरा बटन दबाना ही ना पड़े, क्योंकि अपना जो व्यू एंगल है वो पहले से ही अपना टच में कर रखा है अपन ने।
समझे गाइस, आपने पहले ही बटन दबा रखा है, उसके बाद हम वेपन स्विच और जंप कर रहे हैं, उसके बाद ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं आने वाली। तो सिंपली क्या करना है, अपने को टच वाला बटन दबा के रखना है राइट साइड में, जो कैमरा एंगल है उसके पूरा कहीं पर भी टच करके रखो वेपन स्विच और जंप मारने से पहले। उसके बाद अगर आप कैसे भी घूम के कैसे भी कैमरा एंगल करके लेफ्ट साइड में जंप का बटन और ये वेपन स्विच का बटन है दबाएंगे तो कभी भी ये प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा दिमाग लगाया मैंने इस पर, क्या दिमाग की दही होगी यार, तीन महीने से मैं इसको कर रहा था, अब जाके समझ में आया मुझे। तो गाइस इस बात पे वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस अब बात करते हैं प्रॉब्लम नंबर थ्री की। तो गाइस अब बात करते हैं प्रॉब्लम नंबर थ्री की, जो कि है gloo wall problem while crouching. तो गाइस जो Crouch Gloo wall की ट्रिक है उसको गाइस इम्प्लीमेंट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। कई लोग क्या करते हैं कि सब कुछ कर देते हैं, लेकिन लास्ट में जो ग्लू वॉल है उस पर टच ही नहीं होता, मतलब आप ग्लू वॉल प्लेस ही नहीं होती लास्ट टाइम पे। मतलब क्राउच वाला बटन भी दबा देंगे, मतलब फायर भी कर देंगे और ड्रैग भी कर देंगे, लेकिन लास्ट में टच नहीं होता उस पर। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको स्लो मोशन में दिखाता हूँ कि मैंने कैसे ट्रिक का यूज़ किया और मैंने क्या प्रॉब्लम की किस टाइम पे। तो गाइस देख ही सकते हो कि मैं सबसे पहले भागा, ठीक है। भागने के बाद जैसे ही मैंने जंप का बटन दबाया ना, जंप का बटन दबा के मैंने एम से मतलब एनिमी की तरफ मूव किया। जैसे मान लो कोई भी एनिमी खड़ा है तो उसके ऊपर एम किया, उसके बाद मैंने ड्रैग किया, ठीक है। ड्रैग करने के बाद ऊपर चक दिया, ठीक है। उसके बाद ध्यान से देखना गाइस कि मैं लेफ्ट साइड में ग्लू वाल वाले बटन को पहले दबाऊंगा और उसके बाद जैसे मैं दबाऊंगा ना उसके बाद मैं मूवमेंट वाले बटन पे दबाऊंगा, ठीक है। ये देखो मैंने मूवमेंट वाला बटन दबाया, ताकि उससे क्या होता है कि जब मैं राइट साइड से जब मैं स्वाइप करके नीचे कर रहा हूँ ना अंगूठे से, तो उससे जो सेंसिटिविटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है अगर लेफ्ट साइड में मूवमेंट वाले बटन को दबा रखा है तो। और गाइस इसको वैसे भी टेस्ट करके देख लेना कि आप पहले मूवमेंट वाला बटन दबा के रखना और कैमरा एंगल को इधर उधर घुमाना। भाई तुम सही बता रहा हूँ कि जो ये सेंसिटिविटी है बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी, आप कंट्रोल भी नहीं कर पाओगे। उसके बाद सिंपली मैंने क्या किया कि ग्लूवल वाले बटन को दबाने के बाद मैंने फायर बटन पर क्लिक कर दिया। लेकिन इस टाइम पे मेरे को देखना, ध्यान से देखना गाइज कि एकदम जिस टाइम पे टच किया ना वो फायर बटन से थोड़ा सा दूर था, इसीलिए मेरी ग्लू वॉल बिल्कुल भी नहीं लगी। और इस बार मैंने जब दोबारा से स्ट्राइक किया तो ड्रैग किया, नीचे किया, फिर से मूवमेंट वाले पे क्लिक किया और जैसे ही टैप किया इस बार एग्जैक्टली फायर बटन पे टैप हुआ, इसीलिए ये ट्रिक काम कर गई पूरा। तो गाइस सारी की सारी चीज़ें एक साथ एग्जैक्ट मोमेंट पे बहुत ज़्यादा टाइमिंग पे दबानी पड़ती है, तभी ये ट्रिक काम करती है। और गाइस ऐसा नहीं है कि कोई टच की प्रॉब्लम है या ऐसा कुछ है। तो गाइस अगर आप तीन बटन एक साथ दबाओगे तो आपकी touch problem होने वाली है।
तो गाइस
तीन फिंगर तभी दबने वाली है एक साथ अगर आप थ्री फिंगर एक साथ खेल रहे हो या फिर फोर फिंगर क्लो खेल रहे हो। तो गाइस टू फिंगर वालों को इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली है क्योंकि वो इतना ज़्यादा फास्ट नहीं दबाते कि आपकी जो सीक्वेंस है वो बिगड़ जाए। तो गाइस वो टाइमिंग जो होती है वो मेन चीज़ होती है, जो आपका सीक्वेंस होता है ना कि मतलब पहले ये वाला बटन दबाना है उसके बाद ये वाला बटन दबाना है, तो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो फोर फिंगर या थ्री फिंगर वाले क्या गलती करते हैं कि वो सीक्वेंस के बजाय वो तीन चार बटन एक साथ दबा देते हैं, जिससे उनकी touch problem हो जाती है, जो कि पहली प्रॉब्लम थी इस वीडियो की।
गाइस जो ये वीडियो थी उसमें पूरा का पूरा मैंने हैंड कैम दिखाया है। अगर आपको एक गेम का भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखना है तो वो भी मैं अपलोड कर दूंगा अनलिस्टेड के अंदर। तो गाइस उसको भी आप डिस्क्रिप्शन में जाके वीडियो लिंक से आप वो देख सकते हो। तो गाइस पूरा का पूरा वीडियो मैं सीधा मतलब जितना भी मैंने किया है ना ये इसमें जो जो भी यूज़ किया है स्क्रीन वाला, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी मैं अलग से वीडियो डाल दूंगा, उसमें आप देख सकते हो। उसको मैं मोनेटाइज नहीं करूंगा या कुछ भी नहीं करूंगा, बस आप देख सकते हो अगर आपका मन हो तो। तो गाइस कैसी लगी आपको वीडियो, वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है मेरे को ये वीडियो बनाने में, तो गाइस ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। और गाइस मिलूँगा ऐसे ही किसी वीडियो में, तो गाइस तब तक के लिए यार बाय बाय।